हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा सेशन है वो पंजाब बजट पर बेस्ड है, राइट। तो आज हम पंजाब बजट के हाईलाइट से डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। इस साइड आप देख रहे हैं कि ये पंजाब का मैप है, राइट। तो इसमें टोटल 22 डिस्ट्रिक्ट हैं और ट्वेंटी थर्ड डिस्ट्रिक्ट भी अनाउंस कर दिया गया है जिसका नाम है क्या, मलेर कोटला। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है, राइट। चलिए तो आगे चलते हैं और हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए सिंपल सी बात है, अगर हम बजट की बात करते हैं, हम बात कर रहे हैं किसके, पंजाब बजट की। तो अब हम यहाँ पर क्या देखने वाले हैं कि अगर पंजाब के पास एक रुपये आ रहा है तो वो कहाँ से आ रहा है, उस एक रुपये में क्या क्या सोर्स हैं पैसे के, और अगर एक रुपये सरकार खर्च करेगी तो वो एक रुपये कहाँ कहाँ खर्च किया जाएगा। उससे हमें पता चल जाएगा कि टोटल जो भी पैसा सरकार के पास आया या जो भी टोटल पैसा सरकार के पास से गया वो किस तरीके से गवर्नमेंट ने एलोकेट किया। तो देखो यहाँ पर लिखा है रुपी गोज टू, मतलब पैसा कहाँ खर्च हुआ, राइट। अब देखो सबसे पहला हम देखते हैं यहाँ पर देखो लिखा है कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है, एसेट्स क्रिएशन। क्या होता है, एसेट्स क्रिएशन। एसेट्स क्रिएशन का मतलब क्या है, फॉर एग्जाम्पल कि जैसे मान लो सरकार ने हॉस्पिटल बनाया तो ये तो सरकार के लिए एसेट्स हो गए ना। एक बार कोई चीज़ आपने बना दी हॉस्पिटल, अब ये पचास सौ साल तक क्या करेगा, उस राज्य के लोगों की सेवा में काम आएगा, तो इनको हम बोलते हैं एसेट्स क्रिएशन। जैसे आप घर खरीदते हैं तो वो आपके लिए क्या हो गया, एसेट्स क्रिएशन हो गया। लेकिन आप कहीं वेकेशन पर चले गए और आपने पैसा खर्च कर दिया तो वहाँ पर आपके कोई भी एसेट्स क्रिएट नहीं हुए। तो दस परसेंट जो एक रुपये जो खर्च किया सरकार ने, उसका दस परसेंट, दस पैसा हिस्सा सरकार ने एसेट्स क्रिएशन में खर्च किया। यहाँ से रोजगार भी जनरेट होता है। तो हॉस्पिटल हुए, हाईवेज हुए, स्कूल्स हुए, ये सारे के सारे क्या हो गए, कैपिटल एक्सपेंडिचर का हिस्सा है। <clears throat> ये देखो दोस्तों इंटरेस्ट पेमेंट, इसका मतलब क्या, जो सरकार ने लोन लिए थे उसके ऊपर पंद्रह परसेंट का पेमेंट सरकार को करना पड़ता है, राइट। इंटरेस्ट मतलब लोन के ऊपर केवल इंटरेस्ट, कैसा, एक रुपए में पंद्रह पैसे। आई बात समझ में। Next, repayment of debt, public debt excluding ways and means advances. Public debt जो सरकार ने आपका खर्च मतलब पैसा उधार लिया, देखो ये तो हो गया इंटरेस्ट, प्रिंसिपल भी तो रिपे करना पड़ेगा, प्रिंसिपल वो कितना है, ये है, ठीक है। और इसमें वेज एंड मीन्स एडवांसेस नहीं है जो कि आरबीआई से होते हैं, राइट। सैलरीज एंड वेजेस, तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो भी सरकार में लोग काम कर रहे हैं, सरकारी ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर रहे हैं, उनको सैलरी देना पड़ेगा। वो सारा पैसा कितना है, एक रुपये में बीस पैसे, सौ पैसे में बीस पैसे। अदर एक्सपेंडिचर कितना है, बत्तीस हो गया।
राइट। और आखिरी एडवांसेस ऑफ लोन। अब देखो ये एडवांसेस ऑफ लोन का मतलब क्या है, जो सरकार ने लोन दिए, मतलब सौ सौ पैसे में एक पैसे का लोन सरकार ने दिया, भाई सरकार लोन भी तो दे सकती है, ठीक है। तो ये देखो ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पेंशन एंड रिटायरमेंट बेनिफिट, अब सिंपल सी बात है, जो भी सरकार के लिए काम करेगा वो बंदा रिटायर्ड हो जाएगा तो उसको पेंशन भी देनी पड़ेगी, तो वो कितना जा रहा है, नौ परसेंट। ये था रुपया कहाँ जा रहा है। अब हम क्या देखेंगे, रुपया कहाँ से आ रहा है। ये एस्टिमेट्स है, देखो यहाँ पर लिखा ना बीई, बीई का मतलब क्या होता है दोस्तों, बी का मतलब है बजट एस्टिमेट्स, मतलब ये एस्टिमेट लगाया कि इस तरीके से फाइनेंशियल ईयर में हमको खर्च करना है, राइट। और एक रुपया कहाँ से आएगा ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो देखो सबसे पहले जैसे आप देखते हैं कि Gst होता है, अब Gst में आपने देखा कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को उसका हिस्सा देती है, तो वो कितना है, नौ परसेंट, मतलब सौ पैसे में नौ पैसे, राइट, ये हो गया। दूसरा देखते हैं सर, केंद्र सरकार के द्वारा जो ग्रांट मिलते हैं, जो अनुदान मिलते हैं, जो फ्री फंड में पैसा केंद्र सरकार से मिल रहा है जिसको रिपे नहीं करने पड़ते हैं, वो कितना है, ट्वेंटी नाइन पैसा आउट ऑफ हंड्रेड पैसा, ठीक है। उनतीस परसेंट का मतलब क्या हो गया, सौ पैसे में उनतीस पैसे केंद्र सरकार की तरफ से क्या होता है, हर स्टेट को ग्रांट मिलते हैं, ठीक है। फाइनेंस कमीशन उसको कैटेगराइज करता है। Public debt excluding ways and means advances का मतलब क्या है कि सरकार कितना पैसा उधार लेने वाला है, अट्ठाईस पैसे, कितना, एक रुपए में अट्ठाईस पैसे, मतलब कितना हो गया thirty seven thousand three hundred thirty six crore, इतना पैसा सैंतीस हज़ार तीन सौ छत्तीस करोड़ रुपए उधार लेने वाला है सरकार, ठीक है। एस्टिमेट्स लिखा हुआ है ना। चलिए अब देखते हैं कि स्टेट का अपना नॉन टैक्स रेवेन्यू, ठीक है, वो कितना है, छः पैसे आउट ऑफ हंड्रेड पैसे, ठीक है। टैक्स के अलावा जो भी पैसा सरकार के पास आ रहा है वो पैसा आपका हो गया। जैसे आप देखते हैं <coughs> कि ओवरलोड ट्रक निकल रहे हैं रोड पर, ठीक है, तो अधिकारियों ने रेड कर दी और वहाँ से पैसा जो मिला सरकार को वो हो गया आपका। नॉन डेट रिसीट, ठीक है, डेट के अलावा, कर्ज के अलावा जो पैसा सरकार के पास आ रहा है वो कितना है, पाँच पैसा। तो I hope आपको, अच्छा एक चीज़, स्टेट का अपना खुद का टैक्स रेवेन्यू कितना है, अट्ठाईस पैसे, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि एक रुपए में से कौन सा हिस्सा कहाँ से आ रहा है, एक रुपए में से कौन सा हिस्सा सरकार कहाँ पर खर्च कर रही है, ठीक है। चलिए तो अब पॉइंट्स पर आ जाते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके आ, Punjab Budget से, वो देखते हैं। तो एक नया म्यूजियम अनाउंस किया गया है, कहाँ पर, कपूरथला में, ठीक है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक नया म्यूजियम सेटअप किया जाएगा, बनाया जाएगा, कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, कहाँ पर, कपूरथला पंजाब में, और ये भीमराव अंबेडकर जी के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो इस आ, म्यूजियम का जो थीम होगा, इस म्यूजियम में जो भी चीज़ें होंगी वो सारी रिलेटेड किससे होंगी, भीमराव अंबेडकर जी से रिलेटेड होंगी।
और सभी को पता होगा, आ, हम पहले भी इसके बारे में बात कर चुके हैं कि ये भारत के पहले law minister, first law minister हैं। इसके अलावा इनको फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं, संविधान के पिता, कॉन्स्टिट्यूशन, राइट, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब देखो ये फंड इंपॉर्टेंट है, कितना फंड एलोकेट किया, हंड्रेड करोड़। हंड्रेड करोड़ अमाउंट बहुत बड़ा अमाउंट होता है और इसके लिए सत्ताईस एकड़ का लैंड भी अनाउंस किया गया, ठीक है। तो म्यूजियम किस पर बेस्ड है, थीम क्या है, भीमराव अंबेडकर जी, कहाँ पर, कपूरथला पंजाब में। कितना फंड एलोकेट किया गया, हंड्रेड करोड़, ठीक है। ये फोर पॉइंट्स जो आपके एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर मूव करते हैं। <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, पंजाब गवर्नमेंट ने एक नई स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है कामयाब किसान खुशहाल पंजाब, <clears throat> राइट। तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि दोस्तों इलेक्शन का टाइम है, इलेक्शन सर पे है पंजाब में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है केवल पंजाब में नहीं किसी भी स्टेट में कि जो बजट का थीम है, जो बजट है वो इस तरीके से होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस स्टेट के खुश रह सकें, सो that वो इलेक्शन में आपकी पार्टी जो रूलिंग पार्टी उसको सपोर्ट कर सके। इस उम्मीद में ही बजट प्रेजेंट किए जाते हैं, राइट। तो नाम से ही पता चला कामयाब किसान खुशहाल पंजाब, के थ्री पी, ठीक है, स्कीम का नाम हो गया। ये स्कीम तीन साल के लिए, अब देखो नाम से ही पता चल रहा है कि जो फार्मर्स हैं, जो किसान हैं पंजाब के, उनके वेलफेयर के लिए, ठीक है, उनकी प्रॉस्पेरिटी के लिए, समृद्ध बने, उनकी इनकम इंक्रीज हो, एग्रीकल्चर सस्टेनेबल हो, जो लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव कर पाए, ठीक है, ऐसी एग्रीकल्चर के लिए तीन साल का आपका क्या हुआ, एक प्रावधान निकाला, एक स्कीम निकाली जिसको हमने बोला कामयाब किसान खुशहाल पंजाब। टोटल तीन साल में कितना फंड खर्च किया जाएगा, सैंतीस सौ अस्सी करोड़। लेकिन जो इस करंट फाइनेंशियल ईयर में फंड एलोकेट किया गया है वो इम्पॉर्टेंट है। टोटल थ्री इयर्स के लिए दोस्तों कितना है, थर्टी सेवन एट्टी करोड़। इस फाइनेंशियल ईयर के लिए इक्कीस बाईस के लिए कितना फंड एलोकेट किया गया है, ग्यारह सौ चार करोड़। तो दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये पूरे तीन साल के लिए, ये इस करंट ईयर के लिए, ठीक है। और स्कीम का नाम है कामयाब किसान खुशहाल पंजाब। अब इसी स्कीम में क्या क्या चीज़ें इंट्रोड्यूस की गई हैं वो हम नेक्स्ट पॉइंट में डिस्कस करेंगे, राइट। चलिए, तो इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना। सबसे पहला और बेहद important point, most important point है आपका ये, इस स्कीम के अंतर्गत centre of excellence for vegetables setup किया जाएगा, राइट। कहाँ पर, Gobindgarh village in Fazilka district at the cost of ten crore.
तो वेजिटेबल्स, तो आपको पता है वेजिटेबल्स का प्रोडक्शन बढ़े, वेजिटेबल्स से रिलेटेड जो भी प्रोडक्शन से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं उसके लिए आपका centre of excellence for vegetables setup किया जा रहा है। कहाँ पर? फजलका डिस्ट्रिक्ट में, गोविंदगढ़ विलेज में 10 करोड़ की कॉस्ट है। बेहद इंपॉर्टेंट है, याद रखना है दोस्तों। Next point, to expose farmer to modern technology and explain the technical know how under one roof. अब देखो सिंपल सा पॉइंट बता रहा है कि फार्मर्स को मॉडर्न टेक्नोलॉजी से एक्सपोज कराना है, उनको मॉडर्न टेक्नोलॉजी पता चलनी चाहिए, टेक्निकलिटी पता चलनी चाहिए। किससे रिलेटेड? हॉर्टिकल्चर। अभी हॉर्टिकल्चर क्या होता है मोस्टली लोग तो मेरे हिसाब से जानते ही होंगे। तो हॉर्टिकल्चर का संबंध बेसिकली किससे? हॉर्टिकल्चर का मतलब हो गया आपका फ्रूट्स और आपका आ, फ्रूट्स हो गए आपके, फ्लावर्स हो गए, इनकी खेती से रिलेटेड होता है हॉर्टिकल्चर। तो हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होगा, जब हम फ्रूट्स फ्लावर्स की आ, खेती की बात करेंगे तो हॉर्टिकल्चर होगा। तो कैसे इनका प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके, ठीक है, कम कॉस्ट में कैसे उत्पादन अच्छा किया जाए, इसके लिए 25 हॉर्टिकल्चर एस्टेट्स सेटअप किए जाएंगे पंजाब में। इसका मतलब है कम से कम एक हर एक ज़िले में सेटअप किया जाएगा अगले पाँच साल में, अगले पाँच साल में, ठीक है। तो 2021-22 में कितने किए जाएंगे? पाँच, जिसके लिए 80 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया है, ठीक है। तो किसान भाइयों का बहुत ध्यान रखा जा रहा है इस बजट में। फ्रूट्स फ्लावर्स की खेती के लिए हॉर्टिकल्चर एस्टेट्स बनाए जाएंगे, पांच इस करंट ईयर में बनाए जाएंगे, 80 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया। एक और इम्पॉर्टेंट, ठीक है, इसको भी मैं लिख देता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब post graduate institute of horticulture research and education. तो हॉर्टिकल्चर में रिसर्च एजुकेशन, वहाँ पर डिग्रियाँ लोग कर सकेंगे हॉर्टिकल्चर में, सो दैट और भी टेक्नोलॉजी को स्प्रेड किया जा सके आसानी से। कहाँ पर सेटअप किया जाएगा? अमृतसर में। इसके लिए फंड कितना एलोकेट किया गया? चौबीस करोड़। तो centre of excellence for vegetables Fazilka, Gobindgarh, ठीक है। दूसरा important point, post graduate institute of horticulture research and education Amritsar में, ठीक है। दूसरा तीसरा पॉइंट भी एक झलक आप देख के जाएं कि इन केस अगर ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाएं तो आपको याद रहने चाहिए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये तो। तो पंजाब का सिक्स पे कमीशन, ठीक है, कौन सा कमीशन भाई? सिक्स पे कमीशन गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए खुशखबरी है भाई, चुनाव का टाइम है तो खुशखबरी तो मिलनी जाहिर सी बात है। <coughs> तो अब इस खुशखबरी में क्या क्या है? पहली बात, कब से इम्प्लीमेंट किया जाएगा?
इंप्लीमेंटेशन डेट क्या है? फर्स्ट जुलाई 2021, याद रखो। दूसरा, ये तो इम्प्लीमेंट एक जुलाई से होगा, लेकिन आपको पे बढ़ा हुआ सिक्स पे कमीशन का पे आपको कब से मिलेगा? वो आपको फर्स्ट जनवरी 2016 से मिलेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि 16 से लेके दो, जून 2021 तक में भी जो इंक्रीमेंट सिक्स पे कमीशन के हिसाब से होगा वो भी आपको मिलेगा। इसको हम बोलते हैं एरियर। क्या बोलते हैं? एरियर। तो ये पैसा इकट्ठा आपको मिलेगा ये, और फिर जुलाई से आपका पैसा हर महीने का इंक्रीज होके आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसलिए देखो क्या होता है रेट्रोस्पेक्टिव, तो जितने भी पे कमीशन होते हैं वो हमेशा पी, जनरली पीछे की डेट से ही एप्लीकेबल होते हैं, ठीक है। चलो, तो चुनाव का टाइम है इसलिए ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट भी है। अच्छा, government employee, state government employee का अभी जो मिनिमम पे था, जो सबसे लोएस्ट कैटेगरी में लोग काम कर रहे होंगे उनका था 6,950, अब उनका बढ़ के 18,000 हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब रिकमेंड किया है टू फोल्ड जंप, दो गुना से भी ज़्यादा का जंप हो गया। तो जिसकी मिनिमम सैलरी 6,950 थी, अब उसको भी कम से कम 18,000 रुपये मिलेंगे। सिक्स्थ पे कमीशन इंप्लीमेंट कब से होगा? 1 जुलाई 2021 से इंप्लीमेंट होगा। एप्लीकेबल किस डेट से होगा? वो आपका 1 जनवरी 2016 से। तो 1 जनवरी 2016 से बढ़ी हुई इनकम आपको 1 जुलाई 2021 से दी जाएगी, राइट। चलो, और मिनिमम पे अब कितना हो गया? 18,000 हो गया, जो पहले कितना था? 6,950 था। <clears throat> देखो ये चार पॉइंट हैं, ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इंपॉर्टेंट ऐसे हैं कि तीन पॉइंट तो आपकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं उस पर बेस्ड हैं, तो आपको इनके केवल क्या याद रखने हैं, इनके अमाउंट याद रखने हैं सीधे सीधे। स्मार्ट सिटी मिशन के लिए कितना फंड आपका एलोकेट किया गया है? 1600 करोड़, ठीक है। तो मनप्रीत सिंह बादल पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर, ये भी आपका पॉइंट है जो आप याद रख सकते हैं। तो लुधियाना, अमृतसर, जालंधर जैसे सिटी आपके smart city. Smart city is nothing but मतलब you know urbanisation, मतलब जो आप जिस शहर में, जो आपके बड़े बड़े शहर हैं उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूव करना, उनका ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम उसको इम्प्रूव करना, उनको थोड़ा सा टाइम के हिसाब से हाईटेक बनाना है, सस्टेनेबल भी बनाना है, वो सारी चीज़ें आपकी क्या हुई, स्मार्ट सिटी में आ गई हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो सिटीज़ बहुत पॉल्यूशन कर, नहीं, सस्टेनेबल भी होना चाहिए, उसके साथ वो आपके मॉडर्न भी होने चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होना चाहिए। जैसे आप देखते हैं कि दिल्ली में मेट्रो चलती है तो उससे ट्रांसपोर्टेशन क्या हुआ, बहुत इम्प्रूव हो गया। इसी तरीके से, ठीक है, बसेस अच्छी चलाओ आप, पब्लिक ट्रांसपोर्ट आसान हो जाए लोगों के लिए, इस तरीके से, ठीक है। Atal mission for rejuvenation and urban transformation AMRUT. अच्छा एक और चीज़, दोनों ही स्कीम आपकी 2015 में आई थी, ये भी याद रखना, स्मार्ट सिटी और अमृत। अमृत के लिए कितना फंड एलोकेट किया गया है? 1400 करोड़, ये भी आपको याद रखना। तो ये भी आपका अर्बनाइजेशन से ही है, सीवेज से रिलेटेड है, जो सीवेज सिस्टम है। जब आप देखते हैं जब बारिश होती है तो आपने देखा कि मतलब पंद्रह बीस पच्चीस मिनट भी बारिश अगर तेज़ हो जाए तो पूरे शहर में पानी वो भर जाता है। तो सीवेज सिस्टम सही नहीं है, उसको इस तरीके से बनाया जाए, मॉडर्नाइज किया जाए सो that के सीवर को साफ़ करने के लिए मैनुअली लोग यूज़ ना किए जाएं और, अ, जो पानी का सर्कुलेशन है, फ्लो है, वो भी आसानी से रहे, स्मूथ रहे और कहीं पर भी पानी भरे ना, ठीक है। स्वच्छ भारत मिशन आप लोग जानते ही, अर्बन मतलब शहर हमारे कैसे होने चाहिए, स्वच्छ होने चाहिए, उसके लिए 114 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया। तो आपको यहाँ पर फंड याद रखने, ये बात आप याद रखो। टोटल 500 करोड़ का फंड किसके लिए, पंजाब एनवायरनमेंट इंप्रूवमेंट प्रोग्राम, ठीक है, PUIEP, ये भी आपसे पूछ सकते हैं, पंजाब एनवायरनमेंट। तो इनके फंड बड़े इंपॉर्टेंट है, वो आप लोग याद रखोगे, बस वो क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में बनेंगे, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि आजकल आ, सभी कंट्रीज़ में एक थीम बड़ा इंपॉर्टेंट चल रहा है और वो है आपका क्या, एनवायरनमेंट, राइट। एनवायरनमेंट इसका मतलब क्या हो गया, जैसे क्लाइमेट चेंज, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा थ्रेट भी है ह्यूमंस के लिए, इसलिए इसके ऊपर काम करना बहुत ज़रूरी हो गया। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, ये भी बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट। और इंपॉर्टेंट क्यों है, देखो सिंपल सी बात है, Punjab sugar cane research development institute setup किया जाएगा, एक नया इंस्टीट्यूट सेटअप किया जाएगा जो शुगर केन की खेती के लिए है, तो उससे रिसर्च उसके डेवलपमेंट के लिए इंस्टीट्यूट सेटअप किया जाएगा। कलानौर में सेटअप किया जाएगा, जो कहाँ पर पड़ता है, गुरदासपुर में। Promotion for research development activities. देखो ये एक पॉइंट है, आपको इतना याद नहीं रखना है, आप तो अगर उसके कीवर्ड्स भी याद रखोगे तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने देखा अच्छा शुगर केन, शुगर केन कहाँ पर है भाई, कलानौर में है, ठीक है, गुरदासपुर। ये होते हैं कीवर्ड्स। <coughs> देखो एक बार आपने क्या कर लिया, एक बार आपने पूरा पॉइंट डिस्कस कर लिया, पूरा बजट आपने पढ़ लिया, अब आपको केवल उसके कीवर्ड्स याद रखने हैं। शुगर केन रिसर्च इंस्टीट्यूट, अच्छा कहाँ पर है, कलानौर गुरदासपुर। उससे क्या होगा, आपके लिए रिमेंबर कर, करने में भी आपको आसानी होगी और आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यार बहुत ज़्यादा मटेरियल हो गया। 60 crore propose for modernisation and expansion of sugar mills Gurdaspur. तो देखो शुगर केन हमने वहाँ पर पढ़ा, सॉरी शुगर केन गन्ने की खेती, अब गन्ने से ही भाई क्या बनेगा, शुगर बनेगा। तो गुरदासपुर और बटाला की जो आ, शुगर मिल्स हैं उनके मॉडर्नाइजेशन के लिए, उनको एक्सपेंड करने के लिए 60 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया है, ठीक है। मॉडर्नाइजेशन से क्या होता है, मॉडर्नाइजेशन से पॉल्यूशन डिक्रीज हो जाता है, एफिशिएंसी बढ़ जाती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है और जो भी आपका वेस्ट मटेरियल भी निकल रहा है उसका भी यूटिलाइजेशन हम प्रॉपर वे में कर पाते हैं, राइट। तो इंपॉर्टेंट है 60 crore modernisation expansion Gurdaspur and Batala. <clears throat> Next, ठीक है। तो अच्छा, एक और चीज़ है, medical college at Mohali after the name of B R Ambedkar ji, ठीक है। तो मोहाली का जो मेडिकल कॉलेज था उसका नाम चेंज करके क्या हो गया, बी आर अंबेडकर। देखो सिंपल सी बात है यार, इलेक्शन टाइम है तो कोशिश होती है कि सभी आ, कास्ट हैं, सभी जो धर्म हैं उनको साधा जाए, सो that सारी चीज़ें चले। तो अब देखो अंबेडकर जी का संबंध आपने देखा कि हमारे समाज में बोला जाता है कि दलित के आ, मतलब उनको सपोर्ट करते हैं, उनके फ्रंट लीडर बन के वो हमेशा रहे हैं, उनके अधिकारों के लिए लड़े हैं। तो जब हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के ऊपर कोई भी काम करते हैं तो इसका मतलब है कि जो उस वर्ग के लोग हैं हम उनका क्या कर रहे हैं, हम उनके सपोर्ट की इच्छा रखते हैं कि भाई उनका सपोर्ट मिले क्योंकि हम भीमराव अंबेडकर जी के लिए काम कर रहे हैं। जैसे आपने देखा मालेरकोटला में का डिस्ट्रिक्ट आपका बनाया गया तो वो आपका बेसिकली क्या मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट है, तो सो that कि वो उस रिलीजन को हम आ, वो हमें सपोर्ट करें इलेक्शन में, ये होता है सिस्टम, राइट। एनीवेज ये तो सभी मतलब सभी जगह चलता है, वो तो आप ऑफिस में भी काम करते हो, अगर आपको प्रमोशन लेना है तो आप भी क्या करोगे कि बॉस के आगे पीछे घूमोगे, कोई भी बात जो बॉस बोलेगा आप उसको नाराज़ नहीं करोगे क्योंकि आपको पता है इसको नाराज़ करेंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स कंसिक्वेंसेस खतरनाक हो हो सकते हैं। उसी तरीके से Guru Angad veterinary college and research regional research centre at village Sapanwali district Fazilka, ठीक है। तो आपका वेटरनरी का मतलब क्या हो गया, ये एनिमल्स के लिए, इसके लिए 18 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया है। जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि यार ये ऑलरेडी ओपन है, चल रहा है, इसके लिए फंड एलोकेट किया गया है कितना, 18 करोड़ का, ठीक है। बट फिर भी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ भी सकते हैं कि भाई ये इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, क्योंकि आपने देखें ये स्टैटिक का पार्ट होता है, राइट। ये इंपॉर्टेंट है, three new drug warehouses of 15 square kilometre each in district hospital. Hoshiarpur, Firozpur, Sangrur के जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हैं उसमें 1500 स्क्वायर किलोमीटर स्क्वायर मीटर जगह में ड्रग हाउस ओपन किए गए हैं, ठीक है। Drug warehouse, drug warehouse का मतलब क्या होगा, दवाओं के लिए वेयर हाउस बनाए गए हैं 1500 स्क्वायर मीटर में। तो आपने देखा कि कोविड के बाद हमें ये भी पता चला कि यार हेल्थ कितना इम्पॉर्टेंट है और हम उसके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की भी ज़रूरत है, स्पेशली इंडिया में जहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। जब कोई पेंडेमिक होता है और जब बहुत सारे लोग उस बीमारी से ग्रसित होते हैं, बीमारी उनको हो जाती है, तो उनको हैंडल करना अपने आप में बहुत ही हरकुलिन टास्क इंडिया में माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये भी इंपॉर्टेंट है, श्री गुरु तेग बहादुर जी के चार सौवें प्रकाश उत्सव पर 400 सैपलिंग, 400 सैपलिंग का मतलब हो गया 400 छोटे छोटे सैपलिंग, छोटे छोटे पौधे <coughs> हर विलेज में लगाए जाएंगे, ठीक है। सो that के एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा रहेगा और इस तरीके से हम गुरु तेग बहादुर जी को भी एक तरीके से वो होता है ना कि हाँ उनका जो प्रकाश वर्ष है उसको हम समर्पित कर रहे हैं कि भाई ये 400 सैपलिंग हर एक गांव में, तो ये बहुत अच्छी बात है।
हमें हमेशा कुछ ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जो एनवायरनमेंट के लिए, जिससे लोगों की भलाई के लिए काम हो, right. Agricultural marketing innovation research, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंटेलिजेंस सेंटर कहाँ पर? मोहाली। तो agriculture marketing innovation research and intelligence centre, तो इसमें एग्रीकल्चर मार्केटिंग के ऊपर है, ठीक है। देखो एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, केवल प्रोडक्शन, केवल एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन ही आज के टाइम पर इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसमें मार्केटिंग का बड़ा रोल है, राइट। इसमें प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ फार्मर्स से रॉ मटेरियल बहुत सस्ते दामों में बेचा जाता है, जिससे उनको फ़ायदा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हम फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के ऊपर काम नहीं करते हैं। अगर आपके जहाँ पर भी किसी, मान लो किसी जगह पर गेहूं की बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो, अगर वहाँ पर हम प्रोसेसिंग यूनिट लगा दें, वहाँ पर आटा बने, तो फार्मर्स को भी अच्छी कॉस्ट मिले और वहाँ से पैकेज्ड में जो आपका आटा है वो भी मिलेगा आसानी से, ठीक है। तो ये बहुत आ, बड़ी चीज़ है कि केवल प्रोडक्शन इम्पॉर्टेंट नहीं है, उससे अलाइड जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी आपकी बहुत इंपॉर्टेंट हो गई हैं एग्रीकल्चर में, तभी हम किसानों की इनकम को क्या कर सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। आ, ये देखो पंजाब वेटनरी वैक्सीन इंस्टीट्यूट था, मतलब आ, जो जानवरों को वैक्सीन दी जाती है उसका इंस्टीट्यूट कहाँ पर था? लुधियाना में था। अब उसको good manufacturing practices as per the W T W H O norms, ठीक है। तो जो वैक्सीन इंस्टीट्यूट था इसका जो प्रोडक्शन स्टैंडर्ड है उसको हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नॉर्म्स के हिसाब से बनाएंगे, उसको अपग्रेड करेंगे, ठीक है। तो टाइम के साथ हमें चीज़ें क्या करनी पड़ेंगी, अपग्रेड करनी पड़ेंगी, सो that जो हमारी करंट की डिमांड है उसको हम बैलेंस कर सकें। Regional research and training centre for buffaloes Patti Tarn Taran, ठीक है। इसमें 21 करोड़ का फंड क्या किया गया है, सरकार के द्वारा एलोकेट किया गया है, सो that वहाँ पर और भी अच्छी तरीके से रिसर्च और ट्रेनिंग। तो आप देख रहे हैं कि अगर आप एग्रीकल्चरल हैं तो फिर ऑब्वियस सी बात एनिमल्स होंगे, जानवर होंगे, और जानवर होंगे तो उनकी भी बीमारियां होंगी, तो उनके लिए भी हॉस्पिटल्स होने चाहिए सो that उन्हें अच्छा ट्रीटमेंट मिल सके, और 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 जो ट्रीटमेंट है वो उनको पास के एरिया में ही मिले, ऐसा नहीं कि उनको बहुत दूर तक ट्रीटमेंट के लिए जाना पड़ रहा है, राइट। चलिए, raising sixty lakh plants and plantation of on eighty two hundred hectare area under green Punjab mission. तो ग्रीन पंजाब मिशन के अंतर्गत बयासी सौ हेक्टेयर एरिया में प्लांटेशन किया जाएगा, जिसमें साठ लाख प्लांट्स लगाए जाएंगे। और ये पन कैंपा जो आपका है Punjab compensatory afforestation fund management and planning authority, उसके अंडर लगाए जाएंगे। तो सिंपल सी बात है, देखो वैसे आ, हर स्टेट का अलग अलग होता है, बट जो स्टैंडर्ड है वो ये है कि जो फॉरेस्ट कवर है हर एक स्टेट में वो कितना होना चाहिए, 33.3% होना चाहिए। अब ऑब्वियस ये बात है किसी स्टेट में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो आप देखेंगे उसका फॉरेस्ट कवर बहुत कम मिलेगा, किसी स्टेट में आप देखेंगे फॉरेस्ट कवर बहुत ज़्यादा मिलेगा। आप मिजोरम नागालैंड चले जाओ तो वहाँ पर आपको फॉरेस्ट कवर बहुत का ज़्यादा मिलेगा। आप यूपी में चले जाओ जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वहाँ पर फॉरेस्ट कवर आपको कम मिलेगा, बट जो स्टैंडर्ड माना गया है वो 33.33% होना चाहिए। <clears throat> मुख्यमंत्री पंजाब कैंसर राहत कोष मिशन, ठीक है, तो मुख्यमंत्री पंजाब कैंसर राहत कोष मिशन के लिए 150 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया है। <clears throat> ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट है न्यू मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल, ठीक है, मेडिकल कॉलेज इसका मतलब है कि वहाँ पर पढ़ाई भी होगी, एमबीबीएस वगैरह आपके एमडी वगैरह के कोर्सेज भी चलेंगे, हॉस्पिटल भी होगा। Shri Guru Nanak Dev state institute of medical science at Kapurthala and Shaheed Udham Singh state institute of medical science at Hoshiarpur. तो इसका मतलब क्या है कि हेल्थ के ऊपर भी विशेष तौर पर ध्यान रखा गया इस बजट में, क्योंकि आपको पता है कोविड के बाद से इंडिया के जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, हालांकि फिर भी इंडिया ने बहुत अच्छी तरीके से कोविड को हैंडल किया है, बट स्टिल हमें और भी बहुत कुछ इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल कहाँ पर, एक कपूरथला में और एक आपका होशियारपुर में। कपूरथला में जो उसका नाम क्या होगा, श्री गुरु नानक देव, और जो आपका होशियारपुर में होगा वो कौन सा होगा, शहीद उधम सिंह। चलिए, ये बड़ा है, ये मैचिंग है, ठीक है, तो मैचिंग में क्या है, ये रेसलिंग इंस्टीट्यूट, रेसलिंग एकेडमी कहाँ पर है, होशियारपुर में ओपन की जा रही है। ठीक है, रोइंग एकेडमी आपका कहाँ पर है, फिरोजपुर में है। <coughs> तो रेसलिंग आप लोग समझते हैं, रोइंग आई थिंक तैराकी से रिलेटेड है, स्विमिंग से रिलेटेड है। ठीक है, हाईटेक सिविल वैली आपका कहाँ पर है, लुधियाना में है। और महाराज भूप महाराजा Bhupendra Singh sports Punjab sports university कहाँ पर है, पटियाला में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, क्लियर। तो रेसलिंग एकेडमी कहाँ पर है, होशियारपुर हो गया। रोइंग एकेडमी कहाँ पर हो गया, फिरोजपुर में होगा। हाईटेक साइकिल वैली कहाँ पर है, लुधियाना। महाराज भूपेंद्र सिंह पंजाब स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पर है, पटियाला। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको यही पॉइंट याद रखने हैं, कौन सा इंस्टीट्यूट कहाँ पर ओपन किया जा रहा है। ठीक है, यही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए, तो आर्ट और लिटरेचर में दिए जाने वाले दो अवार्ड आपके हैं, और इन अवार्ड्स में जो धनराशि दी जाती थी उसको इंक्रीज़ कर दिया गया है, तो इसलिए ये भी इम्पोर्टेंट है, सीधे सीधे क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जाएंगे। पंजाबी साहित्य रत्न अवार्ड, ठीक है, इसमें 10 लाख रुपए का अवार्ड दिया जाता था, अब ये आपका 20 लाख रुपए का अवार्ड दिया जाएगा, मतलब राशि कितनी कर दी है, डबल कर दी है, याद रखना। <coughs> अगर आपको पहले की राशि याद है तो आप सीधे याद रखो कि वो दुगने हो गए। और शिरोमणि <coughs> सॉरी शिरोमणि अवार्ड 5 लाख रुपए जिसका अवार्ड राशि था वो आपका कितना कर दिया, 10 लाख कर दिया, राइट। तो सीधे सीधे पॉइंट है, आपको याद रखना।
Works of 975 crore are proposed to be taken up by Punjab Infrastructure Development Board, which includes uh, tourist destination at Ranjit Sagar Lake. ठीक है, तो रंजीत सागर लेक में टूरिस्ट डेस्टिनेशन मतलब टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए आपका क्या होगा, 975 करोड़ का आपका अर्बनाइजेशन बोल सकते हैं किया जाएगा। सॉरी, टोटल 975 है। रंजीत सागर लेक में कितना फंड एलोकेट करेंगे, 450 करोड़ का। ठीक है, इसके अलावा commercial complexes cum exhibition centre at Mohali, Ludhiana, Amritsar, ये 525 करोड़। ठीक है, तो सीधी बात है टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाएगा। देखो टूरिज्म एक ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पर एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो रहा है, ठीक है, और जितने अच्छे प्लेसेस आपके शहर में होंगे उतना ही आपके स्टेट में होंगे, उतना ही लोग टू आपका टूरिज्म के लिए आपके स्टेट में आएंगे, तो वहाँ से रेवेन्यू भी अच्छा खासा जनरेट होगा। तो टोटल 975 करोड़ का फंड एलोकेट किया जाएगा। 450 करोड़ रंजीत सागर लेक के लिए है और 525 करोड़ में कॉम्प्लेक्सेस बनाए जाएंगे, commercial cum exhibition centre Mohali, Ludhiana and Amritsar. ठीक है, चलो एक सीधा सीधा पॉइंट है, startup fund, Punjab innovation fund. इसका मतलब क्या होगा, जो भी आप देखते हैं नई नई कंपनीज आजकल ओपन हो रही हैं, नए लोगों के पास आइडियाज़ होते हैं, वो बिजनेस सेटअप करते हैं, ऐसे लोगों को, ऐसी कंपनीज को बढ़ावा देने के लिए 150 करोड़ का फंड पंजाब सरकार ने अनाउंस किया है। ठीक है, तो दैट उन लोगों को पैसा दिया जाएगा और वो अपने आप में क्या करेंगे, ग्रो करेंगे कंपनीज को। आज की छोटी कंपनीज कल की बड़ी कंपनीज होंगी। चलिए, तो इस साल पावर सब्सिडी जो दी जाती है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल जो, जो माफ़ किया जाता है, उसका बजट सरकार ने बनाया 7,180 करोड़ रुपए की बिजली सब्सिडी पंजाब सरकार के द्वारा दी जाएगी। ठीक है, हर घर पानी हर घर सफाई, पोर्टेबल वाटर की स्कीम है आपकी, पीने का पानी हर सभी जगह पर पहुंचे आसानी से, इसके लिए 2148 करोड़ का फंड एलोकेट। ये ये तीनों ही आपकी स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है। हर घर पक्की छत का मतलब क्या हो गया, सभी घरों में पक्की छत होनी चाहिए, इसका मतलब है सभी के पास पक्के घर होने चाहिए, जिसके लिए 500 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया। ठीक है, सीधे सीधे पॉइंट से कोई ज़्यादा इसमें वो नहीं है, बस आपको कुछ नहीं करना, दो तीन बार आपको बस वो आप वीडियो देख लो, ठीक है, वो पॉइंट्स आप अपने दिमाग में दो तीन चार बार रिवाइज कर लो, कोई नहीं, फिर आपको ऑप्शन देखेगा, आप सही लगाओ। आशीर्वाद स्कीम, ये आपका क्या होगा, बेसिकली मैरिज के लिए है, गर्ल्स को ये स्कीम का फ़ायदा मिलता है। तो जो आपके शेड्यूल कास्ट हो गई, ठीक है, S C, S T, Muslim girls, ठीक है, पुअर गर्ल्स, उनके लिए पहले इक्कीस हज़ार रुपये का जो असिस्टेंस था वो इंक्रीज़ करके कितना कर दे, इक्यावन हज़ार कर दे। एक जुलाई 2021 से ये एप्लीकेबल होगा। उस स्कीम का नाम क्या है, आशीर्वाद। तो आशीर्वाद स्कीम के तहत इक्यावन हज़ार रुपये का गर्ल्स मतलब गर्ल्स को दिया जाएगा शादी के दौरान। ठीक है, setting up of two new galleries in War memorial complex at Amritsar. ठीक है, सीधा सीधा question. Social security pension doubling the monthly pension साढ़े सात सौ से पंद्रह सौ रुपये। तो आप देखते हैं जो भी लेबर क्लास लोग होते हैं तो उनको भी पेंशन की सुविधा प्रोवाइड की जाती है, जिसको हम बोलते हैं सोशल सिक्योरिटी पेंशन। भाई देखो, आप देखते हैं कि जो पेंशन मिलती है, भाई मान लो सरकारी कंपनी में काम कर रहा है कोई, सरकारी सरकार के साथ काम कर रहा है, अब जब वो साठ पैंसठ साल में रिटायर्ड होगा तो भाई ऐसा तो नहीं कि उसकी ज़िंदगी पैंसठ साल में ख़त्म हो जाएगी, आगे वो सर्वाइव कैसे करेगा, इसलिए पेंशन की सुविधा दी जाती है। जब लोग उस एज में होते हैं जब वो काम नहीं कर सकते हैं, जब वो इनकम अर्न नहीं कर सकते, उस टाइम पर उनके पास पैसा, उनके पास इनकम का सोर्स क्या होगा, उसके लिए पेंशन होता है। सोशल सिक्योरिटी पेंशन जो मजदूर लेबर क्लास के लिए, तो पहले साढ़े सात सौ था, अब उसको इंक्रीज़ करके पंद्रह सौ कर दिया है। इसके लिए चार हज़ार करोड़ का फंड एलोकेट किया जाएगा, ये भी आपका जुलाई से इफेक्टिव है। तो आप देख रहे हो कि जितना भी हमने डिस्कस किया उसमें हमने क्या देखा कि ये सारी मोस्टली चीज़ें एक जुलाई 2021 से इफेक्टिव है। तो ये डेट आपको याद करने की ज़रूरत नहीं, एक बार आप याद कर लो और उसके बाद आप लगा दो। ठीक है, चलिए तो इसी के साथ हमारा सेशन फिनिश हो गया है। इस सेशन को आप दो तीन चार बार देखो आराम से वीडियो को, कोई टेंशन नहीं है। तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, ये पॉइंट्स आपके दिमाग में फिट हो जाएंगे, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Thank you.